हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम ऐसी चीज़ बताएँगे जिससे देख करके डॉक्टर भी हैरान रह जाएँगे कि आपके बाल नेचुरली काले हो जाएँगे और बिल्कुल शाइनिंग वाले चमकदार बन जाएँगे। जो मैं ट्रिक्स बता रही हूँ उससे आपके बाल इतने मजबूत, इतने काले, इतने घने बाल हो जाएँगे ना कि आप भी देख करके हैरान रह जाएँगे कि एक इतनी सी सिंपल सी चीज़ों से हमारे बाल इतने काले, मजबूत और घने हो जाएँगे, ताकि आपके इतने लंबे बाल, इतने चमकदार बाल बन जाएँगे ना कि आप खुद भी देख के हैरान हो रह जाएँगे। और वो भी अक्सर आप उस चीज़ को यूज में करते हैं, बट आपको नहीं मालूम होता है कि हम किस तरीके से, किस चीज़ से अपने बाल घने कर सकते हैं और लंबे कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा मजबूत भी बना सकते हैं और साथ में ही काले कर सकते हैं बालों को और चमकदार बना सकते हैं। तो ये घरेली, घरेलू चीज़ है दोस्तों, बनाने के लिए आपको मार्केट जाने की नहीं ज़रूरत पड़ने वाली है। तो बनाने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है चाय पत्ती। चाय पत्ती दोस्तों एक ऐसी चीज़ है जिसका हम सेवन हर रोज़ करते हैं चाय पीने में, बट इसका इस तरीके से मालूम नहीं है कि हमें इसका सेवन बालों के लिए भी किया जाता है। हाँ जी दोस्तों, बालों के लिए ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, हमारे जड़ों को मजबूत करने में, हमारी बालों की ग्रोथ बढ़ाने में, हमारे बाल जड़ से काले करने में और हमारे बाल घने, मजबूत, चमकदार बनाने में। क्योंकि दोस्तों बाल एक ऐसी चीज़ होती है जो हमारे सिर की पूरी जो चेहरे की सुंदरता होती है वो बालों से ही होती है। अगर आपके बाल बहुत सुंदर दिखेंगे, बहुत घने दिखेंगे, लंबे दिखेंगे तो बहुत ज़्यादा आप सुंदर दिखेंगे, क्योंकि बालों का सबसे मेन आपका चेहरे के ऊपर बालों पे होता है। तो दोस्तों बाल अच्छे हैं तो आपका, आपकी सुंदरता भी बहुत ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो दोस्तों घर की ही नेचुरल ऐसी चीज़ों से आज आपको हम एक चीज़ बना, बनाना बताएंगे कि बालों के लिए डाई आप किस तरीके से घर में ही तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है भगोनी में पानी, तो इसमें डालेंगे हम दो चम्मच चाय पत्ती। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों दो चम्मच मैंने चाय पत्ती की ली है। तो अब इसको हमें करना क्या है, तो चार से पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में अच्छे से इसको उकालना है। तो इसका जितना रस निकलेगा ना उतना ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। क्योंकि दोस्तों अक्सर आपने देखा ही होगा कि मेहंदी में भी जब आप लगाते हैं ना कलर के लिए, तो मेहंदी में जो चाय पत्ती का पानी है ना वो डाल के आप लगाते हैं, इससे आपकी मेहंदी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो आप यकीन मानिए कि आप जब बालों में लगाएंगे, डायरेक्ट बालों में ही लगाएंगे तो कितना ज़्यादा कलर आएगा आपके बालों में और कितने ज़्यादा चमकदार बनेंगे आपके बाल। तो इसको देख करके डॉक्टर भी हैरान है कि इस एक चाय पत्ती से इतने ज़्यादा सुंदर बाल बन सकते हैं, वो भी एक नेचुरल घर की चीज़ से। तो यहाँ पे देख सकते हैं पानी में अच्छे से उकाल आ चुका है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं, चार से पाँच मिनट के लिए इसको अच्छे से उकाल दिलाना है। जितना इसका रस छूटेगा पानी के अंदर, उतने ही हमारे बालों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा कलर आएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो इससे दोस्तों आपकी बालों की सभी समस्या ख़त्म हो जाती हैं। जैसे आपके बालों में अगर डेंड्रफ है, रूसी रहती है, बालों में खुजली होती है, सभी चीज़ों की समस्या ख़त्म हो जाती हैं और बालों में नेचुरल कलर आ जाता है इससे, जो बहुत ही अच्छा कलर लगता है आपके बालों के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कितना इसका जो कितना है गहरा कलर आ चुका है चाय पत्ती का। तो मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। यहाँ पे मैंने लिए एक कटोरी, तो कटोरी में इसको हम छान लेते हैं। तो चाय पत्ती का इतना ज़्यादा इसका अच्छा कलर आया है पानी का, तो यहाँ पे देख सकते हैं। तो एक कटोरी ली है मैंने। तो अब इसमें हमें डालना है नींबू। नींबू दोस्तों बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है हमारे बालों की चमक के लिए, हमारे बालों की रूसी हटाने के लिए, डेंड्रफ को दूर करने के लिए और हमारे बाल मजबूत करने के लिए। क्योंकि नींबू का मैंने दस बूंदें डाली है। नींबू हमारे सिर के लिए बहुत मालिश करते हैं ना, तो बहुत ही अच्छा होता है। इससे हमारे माथे की जो सिर की जो गंदगी होती है ना, वो साफ़ हो जाती है। तो इसको मैंने अच्छे से मिला लिया है इसके अंदर। तो दोस्तों अब इसमें हमें डालना है शैम्पू। शैम्पू आप जो भी यूज करते हैं, क्लिनिप्लेक्स यूज करते हैं, डब यूज करते हैं, जो भी आप यूज करते हैं इसमें शैम्पू, तो आप वही इसमें शैम्पू डाल सकते हैं। तो इसमें एक पैकेट हम शैम्पू का डालेंगे। तो मैंने इसमें एक पैकेट पूरा शैम्पू का डाल दिया है। तो अब इसके जो बबल्स हैं वो हमें अच्छे से इस तरीके से बबल्स करने हैं पानी के अंदर। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके बबल्स अच्छे से आ चुके हैं। तो अब हमें करना क्या है, अब हमें इसको सिर में लगाना है। जैसे आप इसको सिर में अच्छी तरीके से मालिश करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दो से तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से जैसे बबल्स आ जाएं तब तक इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको हफ्ते में दो बार इसकी मालिश करनी है सिर में। तो इतना दो मिनट के लिए इसको कंटिन्यू इसी तरीके से हमें चलाते रहना है ताकि इसमें अच्छे से बबल्स आ जाएं। जो दोस्तों ये ऐसा जादू ही पानी है ना, इतना ज़्यादा कि आपके बालों में आप एक बार लगाएंगे तो एक बार में भी आप हैरान रह जाएंगे कि आपके बालों में कितनी अच्छी तरीके से शाइनिंग आई है, बाल मजबूत काले चमकदार बनते हैं। तो इसकी अब हम मालिश करेंगे। तो दोस्तों आप किसी के भी ये मालिश कर सकते हैं, पर इसके अंदर अच्छे से बबल्स होने चाहिए, अच्छे से ये झाग बननी चाहिए।
तो इसको अब हम सिर में डाल करके मालिश करेंगे। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इसकी अच्छे से मालिश कर लेंगे और आधा घंटा रखने के बाद में हम सिर को अच्छे से साफ कर लेंगे। और दोस्तों इसका जो चमत्कार देख करके डॉक्टर भी हैरान रह गए हैं। तो दोस्तों आप ज़रूर अपनाएं, आपके सिर में लगाएं। तो दोस्तों आज की।